नमस्कार, गुड मॉर्निंग। prakhar gs के इस वीडियो सेशन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग Perfection IAS Patna द्वारा चलाए जा रहे टेस्ट सीरीज नव प्रयास टेस्ट नंबर छः का डिस्कशन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही कथन का चयन करना है। कथन एक, लघु उद्योग अधिक पूंजी सघन होते हैं। लघु उद्योग अधिक पूंजी सघन होते हैं, गलत है। औद्योगिक नीति संकल्प 1977 द्वितीय पंचवर्षीय योजना का आधार बना था, गलत है, क्योंकि यह 1977 नहीं 1956 में होगा, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दोनों गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय नियोजन की विशेषता नहीं है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, केंद्रीयकृत योजना। केंद्रीयकृत योजना भारतीय नियोजन की विशेषता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने WHO के साथ समझौते के तहत तृतीय विश्व के कई देशों को मुफ्त में कोविड नाइन्टीन के टीके वितरित किए। यह निम्नलिखित में से किस प्रकार का व्यय है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राजस्व व्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन करना है। तो बजट घाटा राजकोषीय घाटे के बराबर होता है यदि ब्याज भुगतान शून्य है, सही है। शून्य प्राथमिक घाटा एक राजकोषीय अनुशासन का प्रतिनिधित्व करता है, सही है। राजकोषीय घाटा सरकार की उधारी आवश्यकता के बराबर होता है, सही है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number A. Next question है, अति मुद्रास्फीति की स्थिति में सरकार को अपनाना चाहिए। नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन करना है। तो अति मुद्रा की स्थिति में अति मुद्रास्फीति में बाजार में तरल नकदी के प्रवाह का नियंत्रण करना है करना चाहिए। ब्याज दरों में वृद्धि और बॉन्ड की कीमतों में कमी करनी चाहिए और कर की दर को बढ़ा देना चाहिए, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number B. Next question है, आर्थिक नियोजन किस किस सूची में है? नीचे दिए गए कूट से उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तो आर्थिक नियोजन समवर्ती सूची में है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number B. Next question है, स्थिरीकरण के उपाय और संरचनात्मक सुधार के उपाय किस नीति के दो समूह हैं? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, नई आर्थिक नीति के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन करना है। तो प्रत्येक सदस्य के न्यूनतम अंशदान द्वारा छोटे अनुपात में मितव्ययिता को बढ़ावा देने के लिए स्वयं सहायता समूहों की स्थापना की जाती है, सही है। एकत्रित धन से उचित ब्याज दर पर छोटी किस्तों में चुकाने चुकाने योग्य राशि चुकाने योग्य राशि हेतु जरूरतमंद सदस्यों को क्रेडिट दिया जाता है, सही है। स्वयं सहायता समूह ग्रामीण लोगों का एक बिल्डिंग ब्लॉक संगठन है, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉलम एक और कॉलम टू को सही मिलान करना है। सही मिलान करना है तो लोग जो हमेशा गरीब होते हैं, लोग जो हमेशा गरीब होते हैं चिरकालीन गरीबी कहा जाता है। न्यूनतम खपत आवश्यकता के साथ आय की तुलना करता है, यह होगा पूर्ण गरीबी। गरीबी की पहचान के लिए विभिन्न लोगों की आय की तुलना करता है, यह सापेक्ष गरीबी कहलाता है। लोग जो नियमित रूप से गरीबी में आते हैं और बाहर निकलते हैं, इसे अनियमित गरीबी कहा जाता है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा हमारा option number A. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन मांग प्रेरित मुद्रास्फीति के लिए सही है? नीचे दिए गए कूट के आधार पर सही विकल्प का चयन करना है। तो मांग प्रेरित मुद्रास्फीति, जनसंख्या और घरेलू खपत बढ़ाना, आय स्तर में वृद्धि, सरकारी व्यय में वृद्धि। इसलिए सही उत्तर option number A. Next question है, कथन ए और कथन कथन आर दिया हुआ है। कथन ए, एस जी एस वाई का पूर्ण रूप स्वर्ण जयंती ग्रामीण स्वराज यो, रोजगार योजना, स्वरोजगार योजना है, सही है। इसने पहले के कार्यक्रमों जैसे I R D P एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम और ट्राइसेम स्वरोजगार के लिए ग्रामीण युवाओं का परीक्षण प्रशिक्षण के स्थान पर आया है, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कथन ए और कारण आर दोनों सही हैं तथा कारण आर कथन ए की सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सरकार ने गरीबों की पहचान करने के लिए परिवारों की आय को प्रॉक्सी के रूप में उपयोग किया? नीचे दिए गए कूट के आधार पर सही विकल्प का चयन करना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मासिक प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति मासिक आय, इसलिए सही उत्तर option number B. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गरीबी अंतर के बारे में सत्य है? तो गरीबी अंतर के बारे में सत्य है वह अनुपात जिससे गरीबों की औसत आय गरीबी रेखा से नीचे जाती है, सही है। गरीबी अंतर विश्व बैंक द्वारा निर्मित एक संकेतक है, सही है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, एन आर एल एम का मतलब राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन है, सही है। इस योजना को आजीविका के नाम से जाना जाता है, एनआरएलएम का नाम बदलकर अब दीनदयाल अंत्योदय योजना कर दिया गया है, सही है। इसलिए इसमें गलत कथन का चयन करना है, कोई गलत नहीं है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही कथन का चयन करना है और नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन करना है। तो छोटे और सीमांत किसानों को अपनी उपज का उचित मूल्य प्राप्त करने के लिए सहकारी समितियों का गठन करने की आवश्यकता है, सही है। अपनी उपज का अलग अलग विपणन करने के बजाय यदि वे अपनी उपज एक एजेंसी के माध्यम से स्वयं विपणन करते हैं तो इससे उनकी सौदेबाजी की शक्ति में वृद्धि होती है, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है, अर्थात गलत कथन का चयन करना है। तो स्वतंत्रता के बाद भारत द्वारा मिश्रित अर्थव्यवस्था के ढांचे को अपनाया गया, जिसमें पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की विशेषताओं के साथ समाजवादी अर्थव्यवस्था की विशेषताएं भी शामिल हैं, सही है। भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीति की घोषणा संयुक्त राष्ट्र संघ के शर्तों को मानने के बाद की गई, गलत है। सरकार द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र की कार्य कुशलता को बढ़ाने, इसकी भूमिका को सीमित करने और इसमें निजी उद्यमियों को प्रवेश का अवसर देने के लिए केवल उदारीकरण की नीति अपनाई गई, गलत है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, किस समिति ने क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के अपने संबंधित प्रायोजन बैंकों के साथ विलय की सिफारिश की थी? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, खुसरो समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पूर्ण गरीबी की अवधारणा को सही ढंग से समझाता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, बुनियादी न्यूनतम कैलोरी आवश्यकता के संदर्भ में गरीबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सकल घरेलू उत्पाद माने जीडीपी की गणना करने का एक तरीका है? तो जीडीपी की गणना करने का तरीका है उत्पाद विधि, आय विधि और व्यय विधि। इसलिए सही उत्तर option number C. Next question है, स्वतंत्रता के बाद भारत के विदेशी व्यापार में क्या परिवर्तन आया? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, देश में तैयार उत्पादों के प्रतिशत के हिस्से में वृद्धि हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रति व्यक्ति आय के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन करना है। तो केवल कामकाजी उम्र के वयस्क ही नहीं बल्कि प्रति व्यक्ति आय में सभी व्यक्ति शामिल होते हैं, सही है। यह हमेशा जीवन स्तर का सटीक प्रतिनिधित्व प्रदान करता है, गलत है। प्रति व्यक्ति आय अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति को दर्शाता है, गलत है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केवल एक सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनवर्ड लुकिंग स्ट्रेटजी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है?
इस नीति का उद्देश्य घरेलू उत्पादन के साथ आयात में वृद्धि करना है, गलत है। आया सरकार ने घरेलू उद्योगों को विदेशी प्रतिस्पर्धा से बचाया है, सही है। आयात पर कर घटाया है, गलत है। इसलिए सही सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल दो सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? नीचे दिए कूट से सही विकल्प का चयन करें। उत्पाद की श्रम प्रधान तकनीक का उपयोग करके गरीबों को गरीबी को कम किया जा सकता है, सही है। भारत एक विशाल जनसंख्या वाला देश है। डॉक्टर गुन्नार मिर्डल ने सुझाव दिया कि यदि भारत गरीबी की समस्या को हल करना चाहता है तो उसे उत्पादन की श्रम सघन तकनीक का पालन करना चाहिए, इससे देश में रोजगार के अवसर पैदा होंगे, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, निम्नलिखित में से कौन राजकोषीय नीति का साधन है? तो राजकोषीय नीति का साधन है कराधान, सार्वजनिक व्यय, ब्याज दर इसका साधन नहीं है, और सरकारी उपाय, सरकारी उधार, सरकारी उधार राजकोषीय नीति का साधन है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, एक, दो और चार सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रेडिट रेटिंग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। उपयुक्त कथनों में से कौन सही कथन का चयन करना है? तो सही कथन का चयन करना है ए ए ए यानी कि ट्रिपल ए क्रेडिट रेटिंग समय पर ऋण चुकाने के संबंध में उच्च स्तर की सुरक्षा की संभावना व्यक्त करती है, गलत है। ए ए क्रेडिट रेटिंग समय पर ऋण चुकाने के संबंध में उच्चतम स्तर की सुरक्षा की संभावना व्यक्त करती है, गलत है। बी बी डिफॉल्ट होने का उच्च स्तर को दर्शाता है, सही है। डी डिफॉल्ट घोषित या जल्द ही डिफॉल्ट होने की आशंका को दर्शाता है, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तीन और चार सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियोजन के प्रारंभिक चरण में सार्वजनिक क्षेत्र की प्रमुख भूमिका थी क्योंकि नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन करना है। कूट से सही विकल्प का चयन करना है तो निजी उद्यमियों के पास निवेश के लिए पर्याप्त पूंजी की कमी थी, सही है। सरकार का उद्देश्य सामाजिक कल्याण था, सही है। बाजार इतना बड़ा नहीं था कि उद्योगपतियों को प्रमुख परियोजनाएं शुरू करने के लिए प्रोत्साहित कर सकें, सही है। मांग का निम्न स्तर था, सही है। इसलिए सही उत्तर option number D. Next question है, नॉमिनल जीडीपी के लिए कौन सा कथन सही है? कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करना है। तो नॉमिनल जीडीपी की गणना वर्तमान कीमतों के आधार पर की जाती है, सही है। नॉमिनल जीडीपी की गणना आधार कीमतों के आधार पर की जाती है, गलत है। नॉमिनल जीडीपी पर डेटा वास्तविक जीडीपी की तुलना में अर्थव्यवस्था की एक सटीक तस्वीर दिखाता है, गलत है। इसलिए सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, केवल एक सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टैगफ्लेशन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अर्थव्यवस्था की ऐसी स्थिति जिसमें मुद्रास्फीति और मंदी एक साथ हों, सही है। एक अर्थव्यवस्था जहां बेरोजगारी अधिक हो, सही है। आर्थिक निकाय दर तीव्र हो, गलत। स्टैगफ्लेशन तब होता है जब अर्थव्यवस्था एक ही समय में कम बेरोजगारी और कम मुद्रास्फीति का अनुभव करती है, गलत है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक और दो सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निम्न मानव पूंजी निर्माण के मुख्य कारण क्या हैं? तो भारत में निम्न मानव पूंजी निर्माण के मुख्य कारण है शिक्षा, अपर्याप्त अपर्याप्त संसाधन, उच्च क्षेत्रीय और लैंगिक असमानता। सही उत्तर option number A. Next question है, कथन और कारण दिया हुआ है। सतत विकास और खाद्य सुरक्षा प्राप्त करने में सूचना प्रौद्योगिकी का एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, सही है। यह किसानों को उत्पादन की नई तकनीकों, कीमतों और मौसम आदि के बारे में आवश्यक जानकारी भी प्रदान करता है, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, कथन ए और कारण आर दोनों सही है। कारण आर कथन ए का सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही कूट का चयन करें। तो इसके तहत सरकार के राजकोषीय घाटे, राजस्व घाटे और ऋण जीडीपी अनुपात में कमी लाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, सही है। एफआरबीएम एक्ट को का लागू करने का अधिकार केवल केंद्र सरकार को दिया गया है, गलत है। एफआरबीएम अधिनियम 2003 में तैयार किया गया था, सही है। इसलिए सही उत्तर option number D. Next question है, निम्न कथनों पर विचार करें और उपयुक्त कथनों में से सही कथन का चयन करें। ब्याज की अंतराल दर एक ऋण कार्यक्रम है जिसे 1972 में शुरू किया गया था, सही है। इस ऋण कार्यक्रम में सार्वजनिक क्षेत्र के सभी बैंक शामिल होते हैं, गलत है। इस ऋण कार्यक्रम के तहत बैंक द्वारा पिछले साल दिए गए कुल ऋण के एक फीसदी को गरीबों में गरीबतम को चार प्रतिशत सालाना ब्याज दर पर उपलब्ध कराती है, गलत है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इक्यानवे से करों में कमी और कर प्रक्रिया के सरलीकरण का मुख्य कारण क्या है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उच्च कर दरें ब्याज के लिए एक निवारक के रूप में कार्य करती है और कर चोरी का एक प्रमुख कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक और सूची दो, सूची एक और सूची दो का मिलान करना है। तो नौकरी प्रशिक्षण पर श्रम की उत्पादकता में वृद्धि होती है। प्रवास प्रवास नई जगह पर अधिक आय से संबंधित है। भौतिक पूंजी, भौतिक पूंजी मूर्त चीज़ों से आवश्यक संबंधित है और मानव पूंजी शिक्षा और प्रशिक्षण। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा हमारा option number C. Next question है, कथन और कारण दिए हुए हैं। कथन ए, भुगतान संतुलन की पूंजी प्रकृति में अनावर्ती है, सही है। पूंजी हस्तांतरण किसी देश की संपत्तियों और देनदारियों को प्रभावित करता है, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कथन ए और कथन आर दोनों सही है, लेकिन कथन आर कथन ए की सही व्याख्या नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है। गलत कथन का चयन करना है। तो M1 से M4 की ओर जाने पर मुद्रा की तरलता में कमी होती है, ये घटती है, सही है। M4 से M1 की ओर जाने पर खर्च करने की क्षमता घटती है, गलत है। बैंक एमआई मुद्रा का बैंक M1 मुद्रा का इस्तेमाल कर्ज बांटने में भी कर सकता है, गलत है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, दो और तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएसपी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कूट की मदद से सही उत्तर का चयन करना है। तो एमएसपी के बारे में कृषि कीमतों में किसी भी तेज गिरावट के खिलाफ कृषि उत्पादकों को बीमा करने के लिए भारत सरकार द्वारा यह एक बाजार हस्तक्षेप है, सही है। यह भारत सरकार द्वारा बुआई के मौसम की शुरुआत में घोषित किया जाता है, सही है। सरकार द्वारा हर आठ महीने में इसकी घोषणा की जाती है, गलत है। यह आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति द्वारा अनुशंसित होता है, गलत है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल एक और दो सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से कारक भारतीय अर्थव्यवस्था में चक्रीय मंदी का कारण बन सकते हैं? ऊपर दिए गए कथनों में से सही कथन का चयन करना है। तो पूंजीगत संपत्ति और इन्वेंट्री में अधिक निवेश सही है। अंतिम वस्तुओं का उत्पादन अवशोषित नहीं होता है जिससे कीमतें कम होती हैं और आर्थिक गतिविधि कम होती है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के बारे में सही है? सही विकल्प का चयन करना है। तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के बारे में केवल चावल और गेहूं की कुछ फसलों का उत्पादन बढ़ाना गलत है। इस योजना के कार्यान्वयन के लिए कृषि मंत्रालय जिम्मेवार है, सही है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number B. Next question है, रेपो दर के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है?
तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वाणिज्यिक बैंक सेंट्रल बैंक से ऋण ले सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? कूट की सहायता से सही विकल्प का चयन करना है। तो कौन सा कथन गलत है? क्रेडिट राशनिंग क्रेडिट बैंकों का मात्रात्मक क्रेडिट नियंत्रण उपाय है, गलत है। उपभोक्ता ऋण का विनिमय केंद्रीय बैंक का एक मात्रात्मक ऋण नियंत्रण उपाय है, गलत है। बैंक दर देश के सेंट्रल बैंक द्वारा उपयोग किया जाने वाला चुनिंदा क्रेडिट खास नियंत्रण उपाय है, गलत है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number A. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल का कार्य है? नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन करना है। तो प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल आवश्यक आवश्यक दवाएं प्रदान करना शामिल है, सही है। प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल स्वास्थ्य समस्याओं से संबंधित शिक्षा और जागरूकता फैलाने में शामिल है, सही है। प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल अनुसंधान करने पर केंद्रित है, गलत है। प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल में उचित पोषण को बढ़ावा देना शामिल है, सही है। इसलिए सही उत्तर option number C. Next question है, आरबीआई पर प्रतिबंधों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन करें। तो इसे अपने स्वयं के शेयरों या किसी अन्य बैंक या किसी कंपनी के शेयरों को खरीदने या ऐसी सुरक्षा पर ऋण देने की मनाही है, सही है। इसे अपनी जमा राशि पर ब्याज का भुगतान करने की अनुमति नहीं है, सही है। यह प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से व्यापार में संलग्न नहीं हो सकता है, सही है। यह अचल संपत्ति के खिलाफ ऋण प्राप्त नहीं कर सकता है या इसके विरुद्ध सलाह नहीं दे सकता है, सही है। इसलिए सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी। सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। कमांडिंग हाउस, कमांडिंग हाउस रणनीतिक महत्व, सनराइज इंडस्ट्रीज इलेक्ट्रॉनिक उद्योग, उद्योगों के लिए महत्व, उद्योगों के लिए महत्व, दूसरी एफ वाई पी लघु उद्योग, कर्व समिति। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा हमारा option number C. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन औपनिवेशिक शासन के दौरान भारत के जनसांख्यिकीय प्रोफाइल के संबंध में गलत है? तो जीवन प्रत्याशा 60 वर्ष थी, गलत है। प्रति 1000 जीवित जन्म पर शिशु मृत्यु दर लगभग 70 थी, गलत है। समग्र साक्षरता का स्तर 16% से कम था, सही है। जन्म दर और मृत्यु दर दोनों काफी कम थे, गलत है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारतीय आर्थिक नियोजन के संदर्भ में सही है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारतीय आर्थिक नियोजन का स्वरूप निर्देशात्मक व्यवस्था के ज्यादा करीब थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सकल घरेलू उत्पाद के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो सही उत्तर हो जाएगा नॉमिनल जीडीपी मौजूदा कीमतों पर सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का कुल मूल्य है, जबकि वास्तविक जीडीपी स्थिर कीमतों पर सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का कुल मूल्य है। सही उत्तर option number A. Next question है, केनेसियन अर्थशास्त्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? नीचे दिए गए कूट से सही कथन का चयन करना है। तो केनेसियन अर्थशास्त्र मंदी की अवधि के लिए मांग पक्ष समाधान पर ध्यान केंद्रित करता है, सही है। महामंदी के जवाब में अपने सिद्धांतों को विकसित किया, सही है। सक्रिय राजनीति सरकारी नीति का उपयोग करने पर ध्यान केंद्रित करता है, सही है। इसलिए सही उत्तर option number A. Next question है, लॉरेंज वक्र निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन करना है। तो यह आय और धन के बीच संबंध को दिखाता है, गलत है। वक्र की ढलान जनसंख्या वितरण के प्रत्येक बिंदु पर प्रति व्यक्ति आय के समानुपाती होती है, सही है। आय की पूर्ण समानता के मामले में लॉरेंज वक्र एक सीधी रेखा होगी और अधिक वक्रता के साथ असमानता अनुपातिक रूप से बढ़ जाती है। गिनी गुणांक इस असमानता को दर्शा मापता है, सही है। गिनी गुणांक आबादी में आय समानता की डिग्री को मापता है, सही है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो तीन चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेशम का नियम संबंधित है। तो ग्रेशम का नियम संबंधित है पैसों के परिसंचरण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किर्थ किस अर्थशास्त्री को अर्थशास्त्र का जनक माना जाता है? तो सही उत्तर option number D, Adam Smith. Next question है, निम्न कथनों पर विचार करें और उपयुक्त कथनों में से सही कथन का चयन करें। जनसांख्यिकी संक्रमण समय के साथ साथ जनसंख्या में हुए परिवर्तन को दर्शाता है, सही है। जनसांख्यिकी संक्रमण के प्रथम चरण में उच्च जन्म दर के साथ मृत्यु दर भी उच्च होती है, सही है। जनसांख्यिकी संक्रमण के द्वितीय चरण में उच्च जन्म दर के साथ मृत्यु दर भी उच्च होती है, गलत है। जनसांख्यिकी संक्रमण के चतुर्थ चरण में निम्न जन्म दर के साथ निम्न मृत्यु दर होती है, सही है। इसलिए सही उत्तर option number B. Next question है, दृश्य निर्यात और दृश्य आयात के बीच अंतर को निम्न प्रकार परिभाषित किया गया है। सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, व्यापार संतुलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्पकालिक सरकारी सुरक्षा पत्र को कहा जाता है, इसे कहा जाता है ट्रेजरी बिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रम का शोषण तब कहा जाता है जब मजदूरी सीमांत राजस्व उत्पाद से कम हो। सही उत्तर option number B. Next question है, लोन राइट ऑफ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो लोन राइट ऑफ में डालने का अनिवार्य रूप से मतलब है कि अब इसे बैंक द्वारा संपत्ति के रूप में नहीं गिना जाएगा। सही है। इस प्रकार राइट ऑफ में डाली गई राशि बैंक की कर देयता को कम कर देती है। सही है, इसलिए सही उत्तर option number C. Next question है, कठोर मुद्रा वह मुद्रा है जो तरलता के उच्च स्तर के साथ एक मजबूत मुद्रा के रूप में माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमतौर पर सरकार विनिवेश की नीति को लागू करती है स्वामित्व के व्यापक हिस्से को प्रोत्साहित करने के लिए, प्रतिस्पर्धा और बाजार अनुशासन का परिचय देने के लिए, सरकार पर वित्तीय बोझ कम करने के लिए, गैर आवश्यक सेवाओं का अराजनीतिकरण करने के लिए। सही, सही उत्तर ऑप्शन नंबर टी, सभी चारों सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और ऊपर दिए गए कथनों में से कितने कथन गलत हैं। गलत कथन का चयन करना है। तो बढ़ती अर्थव्यवस्था के लिए, बढ़ती अर्थव्यवस्था के लिए महंगाई कभी भी अच्छी नहीं हो सकती है। सही है। व्यापार, सकारात्मक व्यापार संतुलन वाला राष्ट्र ही विकसित देश बन सकता है। सही है। किसी अर्थव्यवस्था के लिए उच्च सार्वजनिक ऋण हमेशा हानिकारक होते हैं। सही है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number D. Next question है, किसी देश का भुगतान संतुलन तब संतुलन में होता है जब घरेलू मुद्रा की मांग इसकी आपूर्ति के बराबर हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बाजार संरचना में बाजार का मांग वक्र फर्म के मांग वक्र द्वारा दर्शाया जाता है? तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, तेजी से आर्थिक विकास के कारण मांग में वृद्धि को पूरा करने के लिए वस्तुओं की आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए विनिर्माण विनिर्माण क्षेत्र में सरकार द्वारा एक बड़ा निवेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। सही कथन का चयन करना है। तो भारतीय रिजर्व बैंक मौद्रिक नीति के प्रयोजन के लिए प्रमुख मुद्रास्फीति उपाय के रूप में सीपीआई संयुक्त का उपयोग करता है। सही है। औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक संख्या समय के साथ औद्योगिक श्रमिकों द्वारा उपभोग की जाने वाली वस्तुओं और सेवाओं की एक निश्चित टोकरी की कीमतों में बदलाव को मापती है। सही है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, निम्नलिखित में से किसे अर्थशास्त्र में मुद्रास्फीति के परिणाम के रूप में माना जाता है? सही कूट का चयन करना है।
तो मुद्रा का मूल्य ह्रास सही है। महंगाई से कर्जदारों को नुकसान होता है और उधारदाताओं को फायदा होता है, गलत है। मजदूरी का नाम मात्र मूल्य बढ़ना है, सही है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केवल एक और तीन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक विकास सामान्यतः युग्मित होता है। सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, मुद्रास्फीति के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृद्धावस्था पेंशन, छात्रवृत्ति आदि को राष्ट्रीय आय में सम्मिलित नहीं किया जाएगा क्योंकि यह हस्तांतरण भुगतान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी अर्थव्यवस्था में मुद्रा गुणक निम्नलिखित में से किसके साथ बढ़ता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, जनता की बैंकिंग आदतों में वृद्धि के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांग घट मांग घाटे को ठीक करने के लिए वित्तीय उपाय क्या है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सही सभी, अर्थात सार्वजनिक मांग व्यय में वृद्धि और करों में कटौती, सार्वजनिक ऋण में कमी और घाटे का वित्त पोषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें से कौन पूंजी खाता में शामिल नहीं है? तो पूंजी खाता में शामिल नहीं है निजी प्रेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में शामिल नहीं है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनिवासी विदेशी जमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक रुपए की मजबूती में योगदान कर सकता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, मजबूत विदेशी पूंजी प्रवाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सरकारी व्यय है? तो सरकारी व्यय है उपभोग के रूप में वर्गीकृत व्यय, निवेश और पूंजी के निर्माण के रूप में व्यय, सरकार चलाने पर व्यय, इसलिए सही उत्तर option number D. Next question है, भारत में निम्नलिखित में से कौन मुद्रास्फीति को नियंत्रित कर करके मूल्य स्थिरता बनाए रखने के लिए जिम्मेदार होता है? तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, भारतीय रिजर्व बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न निम्नलिखित पर विचार कीजिए और उपयुक्त में से कितने मौद्रिक नीति के घटक हैं? तो मौद्रिक नीति के घटक हैं बैंक दर और ओपन मार्केट ऑपरेशंस, इसलिए सही उत्तर option number B. Next question है, बैंक दर में कमी क्रेडिट की उपलब्धता को कैसे प्रभावित करेगी? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, क्रेडिट बढ़ाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और उपयुक्त में से कितने मुद्रा के कार्य हैं? मुद्रा का कार्य बताना है तो विनिमय का माध्यम, लेखा की इकाई और मूल्य का भंडारण, ये सभी मुद्रा के कार्य हैं। सही उत्तर option number C. Next question है, देशों के मध्य दृश्य वस्तुओं के व्यापार को कहा जाता है? और सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, भुगतान संतुलन। निम्नलिखित पर विचार कीजिए, उपयुक्त में से कितने पंचवर्षीय योजना के लक्ष्य थे? पंचवर्षीय योजना के लक्ष्य थे वृद्धि और समानता, इसलिए सही उत्तर option number B. Next question है, भारतीय रिजर्व बैंक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और उपयुक्त कथनों में से कितने कथन सही हैं?
तो यह केंद्र सरकार का बैंकर है, सही है। यह मौद्रिक नीति बनाता है और कार्यान्वित करता है, सही है। यह भारत सरकार के ऋण कार्यक्रम का संचालन करता है, सही है। इसलिए सही उत्तर option number C. Next question है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। 1990 के दशक में वित्तीय संकट के दौरान भारत को दी गई कितनी उपरोक्त संस्थाओं को जमानत ऋण जमानत ऋण दिया गया है? तो सही उत्तर हो जाएगा IBRD, IMF। इसलिए सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, केवल दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। उन्नीस सौ इक्यानवे की आर्थिक नीतियों के परिणाम के संबंध में उपरोक्त कितने कथन सही है? प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में वृद्धि सही है। घरेलू बाजार में प्रति प्रतिस्पर्धा का भाव गलत है। विदेशी मुद्रा भंडार में कमी गलत है। इसलिए सही उत्तर option number A. Next question है, कुल मांग एक महत्वपूर्ण आर्थिक संकेतक है, इसे किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? तो अधिक निवेश करके बढ़ाया जा सकता है और आरबीआई द्वारा बैंक दर बढ़ाकर गलत। इसलिए सही उत्तर option number A. Next question है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। निम्नलिखित में से किसे मानव पूंजी का स्रोत माना जाता है? तो मानव पूंजी का स्रोत माना जाता है स्वास्थ्य, शिक्षा और प्रशिक्षण। इसलिए सही उत्तर option number D. Next question है, एक कारपोरेट प्राथमिक बाजार में पूंजी किसके द्वारा जुटा सकता है? सही उत्तर कूट का चयन करें। सही उत्तर कूट का चयन करें। तो आरंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव सही है, राइट इशू सही है और निजी प्लेसमेंट सही है। इसलिए सही उत्तर option number D. Next question है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। उपयुक्त में से कितने जैविक खेती के लाभ हैं? जैविक खेती के लाभ बताना है। जैव विविधता का संरक्षण, खाद्य पदार्थों में अधिक पोषक तत्व, निवेश पर उच्च प्रतिफल। इसलिए सही उत्तर option number C. Next question है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और उपयुक्त दिए गए कथनों में से सही कथन का चयन करें। शिशु मृत्यु दर से अभिप्राय एक वर्ष से कम आयु के शिशु की मृत्यु से है, सही है। जन्म दर से अभिप्राय एक विशेष अवधि में प्रति एक हजार व्यक्तियों पर जन्म लेने वाले शिशुओं की संख्या से है, सही है। मृत्यु दर से अभिप्राय एक विशेष अवधि में प्रति एक हजार व्यक्तियों पर मरने वाले शिशुओं की संख्या से है, गलत है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केवल एक और दो सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा निर्धनता निवारण हेतु कई योजनाएं बनाई गई, जिनमें से कुछ निम्नलिखित योजनाएं हैं। उपयुक्त योजनाओं को काल क्रमानुसार व्यवस्थित करें। तो सबसे पहले सबसे पहले प्रधानमंत्री रोजगार योजना आया। सबसे पहले प्रधानमंत्री रोजगार योजना, उसके बाद ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम, फिर काम के बदले अनाज कार्यक्रम, और सबसे अंत में मनरेगा, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number D. Next question है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, उपयुक्त कथनों में से सही कथन का चयन करें। आईएसआई एगमार्क या हॉलमार्क के लोगो लोगो उपभोक्ता द्वारा खरीदे गए वस्तुओं की अच्छी गुणवत्ता सुनिश्चित करने में मदद करते हैं, गलत है। एगमार्क एगमार्क लोगो अनाजों और खाद्य तेल की अच्छी गुणवत्ता सुनिश्चित करने का प्रमाण है, सही है। कोपरा वस्तुओं और सेवाओं पर लागू होता है, सही है। आईएसआई आभूषण की गुणवत्ता बनाए रखने वाला प्रमाण है, गलत है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। राष्ट्रीय मानव विकास रिपोर्ट यह नीति आयोग से संबंधित है। मानव विकास रिपोर्ट यह यूएनडीपी से संबंधित है। वर्ल्ड डेवलपमेंट इंडिकेटर्स यह संबंधित है विश्व बैंक से, और आर्थिक सर्वेक्षण वित्त मंत्रालय से, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा हमारा option number B. Next question है, तनवा नामक परियोजना के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो सही कथन है तमिलनाडु में महिलाओं को नवीनतम कृषि तकनीकों का प्रशिक्षण देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसानों को भूमि नीति निम्नलिखित में से किस विचारधारा पर आधारित है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, किसानों को भूमि का स्वामी बना दिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अंतर्राष्ट्रीय संगठनों पर विचार करें और उपयुक्त अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में से भारत किसका सदस्य है? तो भारत सार्क और जी ट्वेंटी का सदस्य है, इसलिए सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, जबकि आसियान और जी सेवन का सदस्य भारत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था में पूंजीगत वस्तुओं में नए योग का माप निवेश अथवा नई पूंजी रचना के द्वारा होती है, जिसे अभिव्यक्त किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए, निवल निवेश बराबर सकल निवेश में से मूल्य ह्रास घटाने पर निवल निवेश निवेश प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संरचनात्मक बेरोजगारी किसके कारण उत्पन्न होती है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, पर अपर्याप्त उत्पादन क्षमता से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुटुंब श्री के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यह केरल प्रांत में महिलाओं की ओर उन्मुख एक निर्धनता निवारक सामुदायिक विकास कार्यक्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांसद आदर्श ग्राम योजना के संदर्भ में निम्नलिखित में से सही कथन पर विचार करें और कौन सा कथन सही नहीं है, गलत कथन का चयन करना है। तो इस योजना की शुरुआत अक्टूबर 2015 में की गई थी, गलत है, क्योंकि 2014 में इसकी शुरुआत हुई थी। इस योजना के तहत भारत के सांसदों को एक गांव की पहचान करने और विकास करने की जरूरत है, सही है। सांसदों द्वारा चुने गए गांव में खुद या अपने पति पत्नी का गांव भी हो सकता है, गलत है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, केवल एक और तीन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या सही है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्वतंत्र भारत का प्रथम बजट उन्नीस सौ सैंतालीस को तत्कालीन वित्त मंत्री आर के शनमुखम शेट्टी द्वारा प्रस्तुत किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजकोषीय घाटा संबंधित है बजटीय घाटे का योग और सरकार का बाजार ऋण का बाजार ऋण तथा दायित्व से। ऑप्शन नंबर ए सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और ऊपर दिए गए कथनों में से कितने कथन सही हैं। तो जीआई टैग उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री द्वारा जारी किया जाता है, सही है। जीआई टैग 20 वर्ष की अवधि के लिए वैध होता है जिसके बाद इसे नवीनीकृत किया जाता है, गलत है। जीआई टैग बौद्धिक संपदा अधिकारों के व्यापार संबंधित पहलुओं पर आईएमएफ समझौतों द्वारा शासित और निर्देशित है, गलत है। जीआई रजिस्ट्री पोर्टल के मुताबिक बिहार में 10 से ज़्यादा उत्पाद और लोगों को जीआई टैग मिला हुआ है, सही है, इसलिए सही उत्तर option number B. Next question है, निम्नलिखित पर विचार करें, उपयुक्त में से कौन सी क्रियाएं पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ती है? प्रकाश संश्लेषण ऑक्सीजन जोड़ती है, श्वसन, जैव पदार्थों का अपक्षयन और ज्वालामुखी क्रियाएं, ये तीनों कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ती हैं, इसलिए सही उत्तर option number C. Next question है, सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, जल चक्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य पेड़ पौधों का नहीं है? पेड़ पौधों का कार्य नहीं है कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करना, ये पेड़ पौधे का कार्य है। ध्वनि का अवशोषण भी करते हैं और ऑक्सीजन की विमुक्ति करते हैं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में से सभी कार्य पेड़ पौधों का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकोसिस्टम के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सत्य है? तो सही उत्तर हो जाएगा उत्पादक उप, प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी निश्चित क्षेत्र में प्राणियों की संख्या की सीमा जिसे पर्यावरण समर्थन कर सकता है कहलाती है। सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, वहन क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें से कौन सा खाद्य श्रृंखला का निर्माण करता है? तो खाद्य श्रृंखला का निर्माण करता है घास, बकरा और आदमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ कारणवश यदि तितलियों की जाति की संख्या में बड़ी गिरावट होती है तो इसका संभावित परिणाम क्या हो सकता है? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। तो कुछ पौधों के परागण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, सही है। कुछ कृषि पौधों में कवकीय संक्रमण प्रचंड रूप से बढ़ सकता है, गलत है। इसके कारण बड़ों, मकड़ियों और पक्षियों की कुछ प्रजातियों की समष्टि में गिरावट हो सकती है, सही है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और तीन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परितंत्र में खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस प्रकार का जीव अपघटक जीव कहलाता है? नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही कथन का चयन करना है। तो अपघटक जीव कहलाता है कवक और जीवाणु, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number B. Next question है, जैव वानिकी के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करना है। तो इसका शाब्दिक अर्थ है जीवन का प्रबंधन, गलत। यह पारिस्थितिकी तंत्र का पर्याय है, सही है। यह प्राकृतिक तंत्रों के मूल्य पर बल देता है जो मानव तंत्रों को प्रभावित करते हैं, सही है। इसलिए सही उत्तर option number C. Next question है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। सही कथन का चयन करना है। तो विश्व की सर्वाधिक प्रवाल भित्तियां उष्णकटिबंधीय सागर जलों में पाई जाती हैं, सही है। विश्व की एक तिहाई से अधिक प्रवाल भित्तियां ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और फिलीपींस के राज्य क्षेत्रों में स्थित है, सही है। उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की अपेक्षा प्रवाल भित्तियां कहीं अधिक संख्या में जंतु संघों का परपोषण करती है, सही है। इसलिए सही उत्तर option number D. Next question है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है। सही कथन का चयन करना है। तो उच्चतर अक्षांशों की तुलना में निम्नतर अक्षांशों में जैव विविधता सामान्यतः अधिक होती है, सही है। पहाड़ी ढालों में जैव विविधता आमतौर पर उच्च ऊंचाई की तुलना में कम ऊंचाई पर अधिक होती है, सही है। इसलिए सही उत्तर option number C. Next question है, भारत में जैव विविधता के ताप स्थल यानी कि हॉट स्पॉट कौन है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, पूर्वी हिमालय और पश्चिमी घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वन को पृथ्वी का फेफड़ा के रूप में जाना जाता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, अमेजन वर्षा वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक पारिस्थितिकी तंत्र की जैव विविधता को बढ़ोतरी के लिए उत्तरदायी नहीं है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पोषण स्तरों की कम संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जैव विविधता के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण रणनीति है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, जैवमंडल रिजर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक प्रवाल विरंजन का सबसे अधिक प्रभावी कारण है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, सागरीय जल के सामान्य तापमान में वृद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए और उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? सही कथन का चयन करना है। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में लवण जल मगर पाया जा लवण जल मगर पाया जाता है, सही है। मालाबार क्षेत्र में पश्चिमी क्षेत्रों में श्रू और टैपिर पाए जाते हैं, गलत है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number A. Next question है, ग्रीन हाउस इफेक्ट वह प्रक्रिया है जिसमें वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा इंफ्रारेड विकिरण शोषित कर लिए जाने से वायुमंडल का तापमान बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान देने वाली निम्नलिखित गैसों का घटता हुआ क्रम क्या होगा? सही उत्तर option number A. Next question है, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती हुई मात्रा से वायुमंडल का तापमान धीरे धीरे बढ़ रहा है क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड सौर विकिरण के अवरक्त अंश को अवशोषित करती है। ऑप्शन नंबर डी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित गैसों में से कौन सी एक गैस धरती पर जीवन के लिए हानिकारक और लाभदायक दोनों है? सही उत्तर हो जाएगा option number D carbon dioxide. Next question है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए और उपयुक्त में से कौन प्रमुख प्रमुख ग्रीन हाउस गैस मीथेन के स्रोत हैं? मीथेन के स्रोत कौन कौन से हैं? तो धान के खेत, कोयले की खनन, पालतू पशु और आर्द्र भूमि, ये चारों मीथेन गैस के स्रोत हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सर्वाधिक भंगुर पारिस्थितिकी तंत्र है जो वैश्विक तापन द्वारा सबसे पहले प्रभावित होगा? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए अंटार्कटिका और ग्रीनलैंड हिम चादर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लू कार्बन क्या है? तो सही उत्तर हो जाएगा महासागरों और तटीय पारिस्थितिकी तंत्रों द्वारा प्रगृहित कार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव गतिविधियों को प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष आलंबन प्रदान करने में स्वतंत्र ग्रीन हाउस गैसों की कुल मात्रा को क्या कहते हैं? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी कार्बन पदचिन्ह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित राज्यों पर विचार कीजिए और उपयुक्त राज्यों में से किसमें उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदापर्णी वन पाए जाते हैं? तो सही उत्तर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम में, इसलिए सही उत्तर option number C. Next question है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के वनों में अधिकतम पादप विविधता पाई जाती है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करिए। तो वन संरक्षण अधिनियम 1980 में आया था, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी और जल प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एक दो तीन चार सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्ल वर्षा। अम्ल वर्षा होती है बादल के जल एवं सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषकों के मध्य प्रतिक्रिया के फलस्वरूप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। वन अनुसंधान संस्थान, वन अनुसंधान संस्थान देहरादून, भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान यह है झांसी में, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान यह है जोधपुर में और भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा हमारा option number B. Next question है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। त्वचा कैंसर पराबैंगनी प्रकाश से त्वचा कैंसर। ध्वनि प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण का कारण डेसिबल से मापा जाता है ध्वनि को। वैश्विक तापन, वैश्विक तापन संबंधित है कार्बन डाइऑक्साइड से, ओजोन छिद्र संबंधित है क्लोरोफ्लोरोकार्बन से, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number B. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो कार्टाजेना प्रोटा प्रोटोकॉल बायोसेफ्टी से संबंधित है, सही है। स्टॉकहोम सम्मेलन अनवरत जैविक प्रदूषण से संबंधित है, सही है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन परत संरक्षण से सही है, इसलिए सही है। क्योटो प्रोटोकॉल जल संरक्षण गलत है। क्योटो प्रोटोकॉल जल संरक्षण से नहीं बल्कि यह जलवायु परिवर्तन पर एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा हमारा option number D. Next question है, जलवायु कार्रवाई ट्रैकर जो विभिन्न देशों के उत्सर्जक अपचयन के लिए दिए गए वचनों की निगरानी करता है क्या है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, अनुसंधान संगठनों के संगठन द्वारा गठबंधन द्वारा निर्मित डेटाबेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सही उत्तर सूचियों के नीचे दिए गए कूट से चुनिए। तो उष्णकटिबंधीय वन, उष्णकटिबंधीय वन साइलेंट वैली में पाए जाते हैं। शंकु वृक्ष वन, शंकु वृक्ष वन हिमाचल प्रदेश में पाए जाएंगे। कच्छ वनस्पति यानी कि मैंग्रोव वन, मैंग्रोव वन पाए जाएंगे सुंदरबन में और पतझड़ वन राजस्थान में, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा हमारा option number D. Next question है, बीटी कपास, बीटी कपास नहीं है सभी कीटनाशकों के लिए प्रतिरोधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक जल में जलीय पौधों और प्रस्फुटन करने वाले शैवाल की उपद्रव वृद्धि आमतौर पर उच्च सांद्रता के कारण होती है। सही उत्तर हो जाएगा option number D, phosphorus. Next question है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए और उपयुक्त युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? नो क्रेक जीवमंडल रिजर्व गारो पहाड़िया से संबंधित है, सही है। लोकटक झील बैरल क्षेत्र गलत। नामदफा राष्ट्रीय उद्यान डल्फा पहाड़ियाँ गलत, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number A. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा एक नेशनल पार्क इसलिए अनूठा है कि वह एक फ्लोटिंग वनस्पति से युक्त अनूप होने के कारण समृद्ध जैव विविधता को बढ़ावा देता है? सही उत्तर option number B, Keibul Lamjao national park. Next question है, क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित जैवमंडल रिजर्व का घटता हुआ क्रम क्या होगा? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, सबसे ज़्यादा मन्नार की खाड़ी, उससे कम सुंदरबन, पंचमढ़ी और सबसे अंत में कंचनजंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मरु राष्ट्रीय उद्यान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है?
यह दो जिलों में विस्तृत है, सही है। उद्यान के अंदर कोई मानव वास स्थल नहीं है, गलत है। यह ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के प्राकृतिक आवासों में से एक है, सही है। इसलिए सही उत्तर option number A. Next question है, असहभोजिता दो प्रजातियों के बीच एक संबंध है जहां एक प्रजाति को नुकसान होता है तो दूसरी प्रजाति अप्रभावित रहती है। सही उत्तर option number B. Next question है, जंगल में अच्छी तरह से उगने वाले शाकीय पौधे का क्या होगा यदि इसे जंगल के बाहर किसी पार्क में प्रत्यारोपित कर दिया जाए? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसकी सूक्ष्म जलवायु में परिवर्तन के कारण यह जीवित नहीं रह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिकी कर्म कर्मता क्या है? तो पारिस्थितिकी कर्मता है समुदाय के भीतर एक प्रजाति की भौतिक स्थिति और कार्यात्मक भूमिका। ऑप्शन नंबर सी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवक और जीवाणु जैसे अपघटक हैं। कवक और जीवाणु जैसे अपघटक हैं परपोषी और मृतपोषी, इसलिए सही उत्तर option number C. Next question है, जल में प्राथमिक अनुक्रम के समुदायों का क्रम क्या होगा? सही उत्तर option number D. Next question है, गैसीय प्रकार के जैव भू रासायनिक चक्र के लिए जलाशय मौजूद हैं। सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी वायुमंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र द्वारा प्रदान की जाने वाली पारिस्थितिकी तंत्र सेवा है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, ऊपर के सभी सही, अर्थात पोषक तत्वों का चक्रण, मृदा अपरदन की रोकथाम, प्रदूषक अवशोषण और ग्लोबल वार्मिंग के खतरे में कमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से आपको पिचर प्लांट कहाँ मिलेगा? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उत्तर पूर्व भारत के वर्षा वनों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉलम एक में दिए गए जानवरों का कॉलम दो में उनके स्थान से मिलान करना है। डोडो मॉरिशस में पाया जाता है, कुग्गा कुग्गा पाया जाता है अफ्रीका में, थाइलेसिन थाइलेसिन ऑस्ट्रेलिया में, एस्लेटर की समुद्री गाय रूस में, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा option number D. Next question है, नीचे वर्णित पारिस्थितिकी तंत्र में से अधिकतम जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रवाल भित्तियों में। धन्यवाद।